मैं आपको बता रहा हूँ कि मामिडाला जगदिश कुमार डर से धर्धरा रहा होगा ABVP अभी से हदबल हो गया होगा और ये जो आने वाला चुनाव है JNU SU का ये कोई आम चुनाव नहीं है ये कोई आम चुनाव इसलिए नहीं है क्योंकि ये हमारे आन्दुलन का एक हिस्सा है जो हमने ना सिर्फ पिछले साल लड़ा बलकि पिछले कई सालों से लड़ जा रहे है इस RSS के खिलाफ, परशासन के खिलाफ और ABVP के खिलाफ और इसी आंदुलन में एक अगली कड़ी आने वाला चुना होने वाला है और आप दपका जो आज यहां आप आए और आज एक दिखाए कि इतना भी तुम हमें डरा लो इतना भी हमें धमका दो हम डरने नहीं वाले हैं तुम से क्योंकि हम लोग वो लोग हैं जो मगत सिंग को मानते हैं जो आज बावसाइब के इचारों को आगे ले जा रहे हैं हम वो लोग हैं जो हमारे देश में किसान और मज़्दूरों का आंदुलन राहा है उसको आगे ले जाने वाले हैं साथियों आज देश में जो राजनेतिक परिपेक्ष है जो पॉलिटिकल कॉंटेक्स है उसके बारे में दोशक बोलना चाहूंगा आज फासिवाद कोई थेरोटिकल डिवेट नहीं है जो हम क्लास में पढ़ते हैं धाबे पे जिसमान चर्चा करते हैं वो आज इस देश में परियालेटी बन गया है और उसका एक उधारन है जो एनर्सी को आसाम में लगाया गया है जो फाइनल एनर्सी का लिस्ट आया है और वो इसलिए है क्योंकि पल भर में रातो रात 19 लाग 19 लाग people have been excluded from the citizenship of this country और एनर्सी एक बहुत कॉंपलेक्स मामला है पर इसमें ये हमको देखना पड़ेगा किस तरीके से जिन लोगों का नाम उस लिस्ट में नहीं है जिन लोगों को आप स्टेटलेस बोला जा रहा है वो लोग कौन है वो लोग नासित हिंदू है बलकि मुसलमान है आदिवासी है गोर्खा है डलिट है बेंगॉली है अलहर तपके के लोग है और उनको एक चुटकी भर से नहां जा रहा है कि आप इस देश के नागरिक नहीं है मैं पूछना चाहता हूँ इस बात पसरकार और आरेटेस से कि वो मा जिसके दोनों बेटिया आज उस लिस्ट में नहीं है जिसने अपना पूरा पैसा लगा दिया है उन लोगों के सर्टिवेट को वेरिफाई करने में जो आज मीडिया के सामने ये कह रही थी कि मैं खुद करें उसी मनोश तिवारी से जो कह रहा है दिल्ली में नर्सी हो उसी रामना गोविंद से जो पहले पारलियमेंट एड्रेस में कहता है कि पुरे देश में नर्सी होना चाहिए अब उस शक्स को क्या जवाब देंगे जो 30 साल से असाम में बॉर्डर सीकूर्टी फोर्स में क हमारी देश के एक सिटिजन के एक क्लास को अलग से केटेकराइब किया जा रहा है कहा जाए कि तुम सिटिजन दी नहीं हो तुमको कैंप में भेजा जाएगा इंटरनेंट कैंप में कंसेंट्रेशन कैंप में तब आज फासिवाद एक अस्रियत हो चुकी है और आज जो जिनको आपके इनी सब नीतियों के कारण काम से निकाला गया और वो कौन लोग है जिनको काम से निकाला गया वो इस देश का गरीब इस देश का मज़ूर इस देश का पिछड़ा वाइंचिस वर्ग इस देश का बहुजन वर्ग है जिसको आपने रातो रात काम से निकाल दि और बड़ा बड़ा आप जुम्ला फेकते हैं जो आप कहते हैं विकास नहीं हो रहा क्योंकि मरहूम प्रधान मंत्रियों के आत्मा आके आपको रात में सताती है उनको मैं पूछना चाहता हूं ये कैसा विकास है कि पांच उपे का फारले जी का बिस्किट लोग खड़ी नही जाता है ये आज इस देश की सच्चाई है और इसी सच्चाई को ध्यान में रखते हुए जो मैंने कहा था कि जेन यूएस्यू चुनाव एक आंदोलन का हिस्सा है ये आंदोलन है इन्हीं सब लोगों को किसानों को मज़़ूरों को वन्चित पिछ्डे महीला वर्थ को एक आवाज देनेगा कि जेन यूएस्यू चाहे देश में इनका आवाज कोई नहीं उठाए कोई नहीं इनका मुद्दा उठाए पर जेन यूएस्यू लड़ेगा आने वाला जेन यूएस्यू इनके आवाज उठेगा इनके आवाज मनेगा और आवाज को आवाज के घर कोने प्रतिभिम एक रिफ्लेक्शन इस कैमपस में भी दिखता है तो वह क्या दिखता है देखिए फंड कट के बारे में आपको पता है लाइबरी में फंड कट हो रहा है किताब नहीं है जर्नल नहीं है होस्टल बनाने के लिए पैसा था पैसा तो है नहीं वह बोर्ड में देख रहा हूं कई सालों के पता नहीं वह भी गिर जाएगा कुछ दिन में होस्टल मरमत करने के लिए पैसा नहीं है और आपके एक इन्फॉर्मिशन के लिए बता दू कि जो स्कूल बिल्डिंग होता है आज मुझे कॉम्रेड होईशी ने बात बताई कि हमारे वाइस चांसलर हामिडाला जगदीश खुमार इनके घर का टीवी खराब हो गया ग? टीवी खराब वगववा तो भवव रिपेर वाले को भुला एं तो को बहुतले भईया दस हजा रूप्या लगेगा तो वाइस चांसलर साहब वो थीवी ठीक नहीं करा रहा है ≹ँचulaա का नया फ्लाट स्क्री टिवी मंगा है पचास हजार रुप्या साला ना मिंटन उसका स्कूल एरिया के लिए और महाशाय साथ हजार रुपे का टीवी खरीद रहे है मैं वाइस चांसलर साहब को बताना चाहता हूँ कि आपको फ्लाट स्क्रीन टीवी की कोई जरुवत नहीं है आपको रेडियो की भी कोई जरुवत नहीं है आप एक 500 रुपे का जियो का वो थोटा फोन ले लिजे क्योंकि आपको तो सिर्फ मोहन भागवत से आदेश लेना है और वैसी मेसेज करके आपको भेज देंगे जैसे अंग्रेजो के दमाने में आरेसेस जो है तलवे चाटता था अंग्रेजो का माफिना में लिखता था वैसे आज कैंपस में एबीवपी है वो भी इनका एक बीटीम बनके रह गया है कल एक लड़का मुझे एक बात बोला कि भाईया हम तो पिछले कई सालों से पैनल वोटर है आप तो जानती है मैं का हां जानता हूं बोलो इन पार हम वोट नहीं देंगे क्या हो गया तुमको इतना अकस्मिक रिजर परिवर्दन तुमने कैसे हो गया है एक सवाल बस है कि एबीवपी यूनियन में आके ऐसा क्या कर लेगा जो बाहर रहके नहीं कर रहा है सोचिए इनके अखिल भारतिया बनर से ना परिशत के सरगना शरी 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 तौरब ठरमाजी दिन भर एड़ ब्लॉप पे घुमते रहते हैं वीसिक से मिलते हैं रेक्टर से मिलते हैं इनके ओफिस बेरर एक फोल करते हैं तो HRD मिनिस्टर के मीटिंग हो जाता है इनके जो एक पुराने सदस्य है वो वाइस प्रेज़न्ट है एक पुराने सदस्य है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के लेकक है अगर इनको चाहते कि फंड काट वापस हो जाए फॉस्टल बन जाए लाइबरी में किताब आ जाए तो बीना यूनियन में आया भी कर सकते थे पर यह RSS का विचार धारा है तो यह नहीं होने देंगा तो कि यह चाहते है कि यहाँ पर पॉलिक एजुकेशन खताम हो जाए यह चाहते है कि 183 रुपे का मॉडल खताम हो जाए सामाजी ग्याय खताम हो जाए और जो शिक्षा है को एक राइट नहीं एक कॉमोडिटी एक प्रिविलेज बनके रह जा है और इसलिए चाहिए यूनियन में आये चाहिए नहीं आये यह लोग हमारे जात्रों के लिए जो पिछले वन्चित वर्ट से आते हैं जो देश के हर हिस्ते चाहते हैं उनके लिए कुछ नहीं करेंगे ना अब कर रहे है ना आने वाले दिन मे करेंगे और इसलिए इस कैमपस ने इनको अतीत में भी नका रहा है और आगे आने वाले समय में भी नकारेगा और क्या हो रहा है अलग-अलग कैमपसेस में आप देखिए किस तरीके से एच्चिव में राम के नाम एक डॉक्यमेंटरी बाबरी मज्जित के डेमोलिशन पे उसको दिखाने के लिए किस तरीके से लेफ्ट गेमोक्रेटिक एक्टिस को पीटा जाता है उनको अरेस्ट करता है मैं अभी इस मंच से कहना चाहता हूं और चुनाती देना चाहता हूं मोहन भागवत को जगदिश कुमार को एविप को कि अगर हम चुन के आते हैं तो अग चुनोती देता हूं कि अगर रुक सके तो रोप कि जिख्णाओ हम लोग है जो इस देश में जो हमेशा इतिहात में दो धराए रहे हैं एक बूच नीच के लिए दूसरी समांदा के लिए एक जो कहती थी कि समाज में सत्ता, टाकत, पैसा सिर्फ एक वर्ट के पास होगा एक कहती थी कि नहीं सबका हग समान है, हम दूसरे वाले के पक्ष में रहे हैं ये लोग जो हमेशादे मनुस मुर्थी के पक्ष में रहे हैं, इनको हम खारिश करेंगे यह कहते है, रोमिला थापर को सीवी बेजो, क्योंकि यह आज इतिहास मिटाना चाहते है, यह अपना काला इतिहास मिटाना चाहते है, कहते राम के नाम मत दिखाओ, जैसे इन्होंने चारवाग की हत्या की थी, जैसे इन्होंने रविधास का मंदिर तोड़ा था, वैसे ही आ और इनको हम पताएंगे कि तुम्हारा काला इतिहास चापलुक्सी का इतिहास है, तुम्हारा इतिहास उच्छ नीच का इतिहास है, हम उसे नहीं मानते, हम एपना इतिहास बूढ़ी ग dönे प्रवर करके वन्सज मुर्दाबाद! मुर्दाबाद! और आगे आने वाले समय में JNUACU के सामने तमाम सारे मुद्दे होंगे और उन मुद्दों को हम अपना एक आगे ले जाने के लिए हर वो कोशिश करेंगे जो हम कर सकते हैं और इस कैमपस में फिर ते GS Cash को लाने की एक कोशिश करेंगे हम MCM को बढ़ा के ये एंशुर करेंगे कि हर चात्र को MCM मिले चाहे इंजनेरिंग से हो चाहे SL से हो, चाहे MBA से हो चाहे Science से हो और हम ये एंशुर करेंगे कि इंजनेरिंग और MBA को चात्र का भी फ्रीट 283 रुपीज हो और जो ABAP जो खर भी बड़ा ख़ला रहा है इंजनेरिंग के स्टुएंट्स में जा जा के कह रहा है कि लेफ्ट के लोग प्लेस्मेंट सेल के खिलाफ है लेफ्ट के लोग चाहत देने कि तुमको नौकरी में ले के लिए अरे भाईए एक बात बताइस जो जो फ्लेस्मेंट सेल चलता अरे भ्याइया एक बात बताइए जो प्लेसवेंट सेल चलता है दो लेफ्ट की लिए बना दूसरी बताली पिछे भी नका रहा है आगे भी नका रहेगा और अपना बात खतम करते हुए बस चंद चीदे आपके सामने रखना चाहता हूं मैं जिस घर से आता हूं नागपूर मेरा घर है आरिनिसका हेड़कौटर है पर एक अमेट करवादी परिवार से आते हुए बच्पन से इंसे ल लड़ूंगा आगे मी लड़ूंगा और जो समय में जो आंदोलन यादी शुरू हुआ है वो नाखपूर जाएगा रेशिंबाग मैदान में मोहन बागवत के आपकूटर हमें और जो हम अलग अलग तरीके से देखते हैं किसान लॉंगमाद निकालते हैं मजदूरों ने अलग अलग अंदोलन लड़े हैं मैं खुद ह तुना जाके वहाँ पर जो मार्च था उसमें शामिल हुआ था ताहरनपूर में गया था ये सारे ताकतों को साथ जेन युएसु लाएगा और इन फासिवाजी ताकतों को इसने तक्स पे उखार के भेकेगा और बोलेगा कि ये स्टेश एक्टेकुलार डेमक्राटिक अपना बात खतम करूंगा आप तब को आने के लिए शुक्रिया जै भीम इंकलाब दिन्दाबाद और लाल सलाम